जय हिंद, नमस्कार साथियों, स्वागत है आप सभी का अपने YouTube channel पे। रीट मुख्य परीक्षा की आपकी तैयारी है वो बहुत शानदार तरीके से चल रही होगी और आप सबको पता है कि 20 नंबर का अपने एक टॉपिक है जो है बाल विकास एवं शिक्षा शास्त्र। आपने सिलेबस में देख लिया होगा और आपने बहुत अच्छे से पढ़ भी लिया होगा। तो इसमें दस क्वेश्चन आपके लिए पूछे जाएंगे। तो इसमें सबसे ज़्यादा महत्वपूर्ण ये चीज़ है कि जो भी प्रीवियस ईयर में जो एग्जाम हुए उनमें अगर जो क्वेश्चन पूछे गए वो अगर हम पढ़ लेते हैं तो हमें संभावना है कि वही क्वेश्चन है वो हर बार रिपीट होते हैं, तो हम प्रश्न है वो सही कर पाएंगे। तो अगर आपकी तैयारी बहुत शानदार तरीके से है और इस टॉपिक को आपने बहुत अच्छे से पढ़ रखा है तो 30 क्वेश्चन है जो रीट 2011 में पूछे गए वो आपको मैं देने वाला हूं। तो इसमें से आपके कितने सही हो रहे हैं वो आपको पता चल जाएगा और आपकी तैयारी का भी आप खुद को खुद आकलन कर पाएंगे। तो देखो हम पहले प्रश्न की शुरुआत करते हैं और इसमें दे रखा है देखो कि निम्न में से कौन सा कथन विकास के बारे में सत्य नहीं है। तो निम्न में से कौन सा कथन है वो विकास के बारे में सत्य नहीं है, वो हमसे पूछा है कि विकास अंतःक्रिया का फल है, तो बिल्कुल सही, विकास क्या होता है, अंतःक्रिया का फल। और विकास एक व्यवस्थित श्रृंखला का अनुगामी है, तो यह भी बिल्कुल सही है। और विका, विकास एक व्यक्तिगत प्रक्रिया है, यह भी बिल्कुल सही है। और विकास विशिष्ट से सामान्य की ओर होता है, यह बिल्कुल क्या हो जाएगा, गलत हो जाएगा, विशिष्ट से सामान्य की ओर नहीं होता है। उसके बाद में देखो प्रश्न आता है दो नंबर प्रश्न, हम हिंदी वाला देख लेते हैं कि बालकों की सोच अमूर्तता की अपेक्षा मूर्त अनुभव एवं प्रत्ययों से होती है, यह अवस्था है। तो देखो बालकों की जो सोच है, सोच जो होती है वो अमूर्तता की अपेक्षा क्या होती है, मूर्त अनुभव एवं प्रत्ययों से होती है, यह अवस्था है। वो कौन सी अवस्था होती है ये हमसे पूछा है कि सात से बारह वर्ष तक की, या बारह से वयस्क तक, या दो से सात वर्ष तक, या जन्म से दो वर्ष तक। तो आपको इसमें बताना है कौन सा ऑप्शन सही हो जाएगा। तो कौन सी अवस्था होती है, सात से बारह साल तक के जो बच्चे होते हैं उनमें ये अवस्था है वो पाई जाती है। उसके बाद में हम बात करें तीन नंबर क्वेश्चन की कि मानव विकास किन दोनों के योगदान का परिणाम है। तो मानव विकास है वो किन दोनों के योगदान का परिणाम वो हमसे पूछा है। तो अभिभावक एवं अध्यापक, मानव विकास अभिभावक व अध्यापक, सामाजिक एवं सांस्कृतिक कारकों, वंशक्रम एवं वातावरण, और इनमें से कोई नहीं। तो बताओ मानव का जो विकास है वो किन दो के योगदान पर निर्भर करता है, ये हमसे पूछा है। तो किन पे निर्भर करेगा, एक तो वंशक्रम पे और दूसरा वातावरण पर निर्भर करता है मानव विकास। उसके बाद में देखो निम्न में से कौन, निम्न में से कौन प्याजे के अनुसार बौद्धिक विकास का निर्धारक तत्व नहीं है। तो कौन ऐसा, कौन सा ऐसा तत्व है जो प्याजे के अनुसार बौद्धिक विकास का निर्धारक तत्व नहीं है। तो सामाजिक संचरण, अनुभव और संतुलीकरण, या इनमें से कोई नहीं, चार नंबर ऑप्शन में। तो प्याजे के अनुसार बौद्धिक विकास का निर्धारक है वो है नहीं है सामाजिक संचरण। पांच नंबर क्वेश्चन की हम बात करें, देखो पांच नंबर क्वेश्चन में हमसे पूछा है कि विशेष आवश्यकता वाले बच्चों को पढ़ाने के लिए निम्नलिखित में से कौन सी व्यूह रचना अधिक उपयुक्त है। तो विशेष आवश्यकता वाले जो बच्चे होते हैं उनको अगर पढ़ाना हो तो ऐसी कौन सी व्यूह रचना है जो सबसे अधिक उपयुक्त है वो हो सकती है। तो पांच चार ऑप्शन आपको दे रखे हैं कि अधिकतम बच्चों को सम्मिलित करते हुए कक्षा में चर्चा करना, विद्यार्थियों को सम्मिलित करते हुए अध्यापक द्वारा निर्देशन, सहकारी अधिगम तथा पी पीयर ट्यूटरिंग, सहपाठियों द्वारा अनुशिक्षण और अध्यापन के लिए योग्यता आधारित समूहीकरण। तो चार ऑप्शन में से आपको बताना है कि विशेष आवश्यकता वाले बच्चों को पढ़ाने के लिए सबसे अधिक उपयुक्त क्या है। तो इसमें क्या बन जाएगा कि सहकारी अधिगम तथा पीयर ट्यूटरिंग ट्यूटरिंग सहपाठियों द्वारा अनुशिक्षण है, वो सी ऑप्शन इसमें क्या हो जाएगा सही। तो क्लास को ज्यादा से ज्यादा शेयर कर दीजिए और चैनल पर पहली बार विजिट करो तो चैनल को सब्सक्राइब भी जरूर कर लें और कमेंट सेक्शन में मुझे जरूर बताएं कि और भी जितने पेपर हुए हैं वो भी मैं आपके लिए ऐसे ही लेकर आऊं या नहीं आऊं, क्योंकि मैं आप अगर आपको अच्छा लगा हो, आपके क्वेश्चन याद हो रहे हो और आपकी तैयारी अच्छी हो रही है तो मैं भी ये सारे क्वेश्चन है वो मैं जितने भी पेपर हुए हैं वो सभी लेकर आ जाऊँ। समस्या के अर्थ को जानने की योग्यता वातावरण के दोषों, कमियों एवं रिक्तियों के प्रति सजगता विशेषता है। देखो, समस्या के अर्थ को जानने की योग्यता, वातावरण के दोषों, कमियों एवं रिक्तियों के प्रति सजगता विशेषता है। किस प्रकार की विशेषता ये हमसे पूछा गया है छह नंबर क्वेश्चन में। तो किस प्रकार की है? सर्जनशील बालकों की विशेषता होती है कि वो समस्या के अर्थ को जानने की योग्यता रखते हैं और वातावरण के दोष, कमी और रिक्तियों के प्रति वो क्या होते हैं, सजग होते हैं। उसके बाद में सात नंबर क्वेश्चन हमसे पूछा है कि एक कॉलेज जाने वाली लड़की ने फर्श पर कोट फेंकने की आदत डाल ली है। एक कॉलेज जाने वाली लड़की है, उसने फर्श पर क्या कर, कर लिया, कोट फेंकने की जो आदत है वो डाल ली है। लड़की की मां ने उससे कहा कि कमरे से बाहर आ जाओ और कोट को खूंटी पर टांगो। लड़की अगली बार घर में प्रवेश करती है तो कोट को हाथ हाथ पर रखकर अलमारी की तरफ जाकर कोट को खूंटी टांग देती है। तो यह उदाहरण है। तो देखो, एक कॉलेज की कोई छात्रा है, वो उसमें एक आदत लग गई कि वो कोट है वो जमीन पे फेंक देती थी, लेकिन लड़की ने, लड़की की जो माँ है उन, उस, उन्होंने उन्हें, उसको बुलाया और बोला कि यह कोट है वो बाहर जाके खूंटी पे टांग दो। और लड़की जैसे ही वो अगली बार आती है घर में तो वो कोट सीधा हाथ में रख के अलमारी की तरफ जाके खूंटी पर टांग देती है। तो ये उदाहरण है वो किस प्रकार का हो जाएगा ये हमें बताना है। तो श्रृंखलागत अधिगम का, उद्दीपन अनुक्रिया अधिगम का या प्रत्यय अधिगम का या इनमें से सभी, तो आपको बताना है। सात नंबर क्वेश्चन है ये अपना। तो सात नंबर में क्या हो जाएगा, हो जाएगा श्रृंखलागत अधिगम का। क्या कौन सा उदाहरण हो जाएगा, श्रृंखलागत अधिगम का। उसके बाद में देखो, इसमें हमसे पूछा है कि बाह्य अभिप्रेरणा में समावेशित किया जाएगा, बाह्य अभिप्रेरणा में समावेशित किया जाएगा। चार ऑप्शन दे रखे हैं कि प्रशंसा एवं दोषारोपण, प्रतिद्वंदिता, पुरस्कार एवं दंड और परिणाम क्या ज्ञान। तो बाह्य अभिप्रेरणा में इन चार ऑप्शन में से कौन कौन से को सम्मिलित किया जा सकता है, समावेशित किया जा सकता है, यह हमें बताना है। और ऑप्शन है एक और दो, एक दो तीन, केवल दो और इनमें से सभी, तो आपको बताना है। तो देखो, बाह्य अभिप्रेरणा में प्रशंसा एवं दोषारोपण आते हैं, प्रतिद्वंदिता भी आएगी और पुरस्कार एवं दंड भी समावेशित किया जाएगा और परिणाम का ज्ञान भी। तो इसमें सारे के सारे क्या हो जाएंगे, सही हो जाएंगे। कमेंट सेक्शन में जरूर लिखें कि ऐसे क्वेश्चन आपके लिए लेके आने हैं और या नहीं लेके आने, ये जरूर लिखें, सीधा वीडियो देख के ना छोड़ें।
उसके बाद में जिस प्रक्रिया में व्यक्ति दूसरों के व्यवहार को देखकर सीखता है न कि प्रत्यक्ष अनुभव के को कहा जाता है। जिस प्रक्रिया में व्यक्ति है वो दूसरों के व्यवहार को देखकर सीखता है न कि प्रत्यक्ष अनुभव के को कहा जाएगा, क्या कहा जाएगा? तो नौ नंबर में उत्तर क्या हो जाएगा कि सामाजिक अधिगम कहा जाएगा इस प्रक्रिया को, जिस प्रक्रिया के तहत व्यक्ति दूसरे के व्यवहार को देखकर सीखे न कि प्रत्यक्ष अनुभव से। अधिगम निर्योग्यता का लक्षण है। अधिगम निर्योग्यता का लक्षण क्या हो जाएगा? तो अधिगम निर्योग्यता का लक्षण हो जाएगा कि भागने की प्रवृत्ति होना, अशांत, ऊर्जावान और विध्वंसक होना, और, और उसके बाद में क्या लिखा है, संबंधी बाधा विकार, अवधान संबंधी बाधा या विकार और अभिप्रेरणा का अभाव। तो बताओ इसमें से कौन सा सही हो जाएगा? तो इसमें सही हो जाएगा सी ऑप्शन, अवधान संबंधी बाधा या विकार है वो अधिगम निर्योग्यता का क्या होगा, लक्षण। अधिगम को प्रभावित करने वाले व्यक्तिगत कारक हैं। अधिगम को जो प्रभावित करेंगे वो व्यक्तिगत कारक कौन से हो जाएंगे? संचार के साधन, समवयस्क समूह और अध्यापक और परिपक्वता एवं आयु। संचार के साधन, समवयस्क समूह, अध्यापक और परिपक्वता एवं आयु अधिगम को प्रभावित करने वाले व्यक्तिगत कारक कौन से हैं, ये हमसे पूछा है। और ये क्वेश्चन नंबर कौन सा है, ग्यारह नंबर क्वेश्चन है। तो देखो ग्यारह में क्या ऑप्शन सही हो जाएगा कि परिपक्वता एवं आयु जो होते हैं वो अधिगम को व्यक्तिगत रूप से प्रभावित करने वाले कारक हैं। उसके बाद में देखो ऑप्शन दे रखा है, क्वेश्चन दे रखा है हमें कि एक क्रिकेट खिलाड़ी, एक क्रिकेट खिलाड़ी अपनी गेंदबाजी के कौशल को विकसित कर लेता है, पर यह उसके बल्लेबाजी के कौशल को प्रभावित नहीं करता। इसे कहते हैं कि एक क्रिकेट का जो खिलाड़ी होता है वो गेंदबाजी के कौशल को क्या कर लेता है, विकसित कर लेता है, लेकिन जो वो बल्लेबाजी कर रहा था उस कौशल को वो प्रभावित नहीं कर पाता। तो इसको क्या कहेंगे, ये हमसे पूछा है। तो क्या कहेंगे कि विद्या विधेयात्मक परीक्षण अंतरण, निषेधात्मक परीक्षण अंतरण और शून्य परीक्षण अंतरण, और इनमें से कोई नहीं। तो इसमें से कौन सा ऑप्शन सही हो जाएगा कि शून्य परीक्षण प्रशिक्षण अंतरण है वो हो जाएगा। निम्न में से कौन सा कथन किसी व्यक्ति के मानसिक स्वास्थ्य को उत्तम रूप से प्रदर्शित करता है? कोई भी व्यक्ति जो होता है उसके मानसिक स्वास्थ्य को उत्तम रूप से प्रदर्शित करने वाला कारक हमसे पूछा है। तो इसमें से कौन सा होगा कि पूर्ण अभिव्यक्ति हो, संगतिकरण और सामान्य लक्षण की ओर निर्देशन करता हो, तो ऐसा व्यक्ति है वो मानसिक रूप से क्या हो जाएगा, स्वस्थ माना जाएगा। उसके बाद में देखो क्वेश्चन लिखा है कि क्वेश्चन लिखा है फ्रायड, प्याजे एवं अन्य मनोवैज्ञानिकों ने व्यक्तित्व विकास की विभिन्न अवस्थाओं के संदर्भ में व्याख्या की है, परंतु प्याजे ने, तो प्याजे ने क्या कहा ये हमसे पूछा है चौदह नंबर में कि कहा कि विकास की अवस्थाएं वातावरण से निर्धारित होती है, कहा कि शैशवावस्था के अनुभव ही अधिक प्रभावित करते हैं और बाकी अवस्थाओं के सीमित प्रभाव होते हैं, विभिन्न अवस्थाओं को समझाने के लिए संज्ञानात्मक बदलाव के बारे में कहा। तो देखो फ्रायड, प्याजे एवं अन्य मनोवैज्ञानिकों ने व्यक्तित्व विकास की विभिन्न अवस्थाओं के बारे में व्याख्या से बताया, लेकिन प्याजे ने क्या कहा था स्पेशल, तो ये इन्होंने पूछा है। तो क्या कहा कि विभिन्न अवस्थाओं को समझाने के लिए संज्ञानात्मक बदलाव के बारे में प्याजे ने कहा था।
पंद्रह है कि गिलफ्रिड ने अभि अभिसारी चिंतन पद का प्रयोग किसके समान अर्थ में किया? गिलफ्रोड ने अभिसारी चिंतन पद का प्रयोग है वो किसके समान अर्थ में किया, ये हमसे पूछा है कि अभिसारी चिंतन जो पद है वो किस के किसके समान अर्थ में किया, ये हमसे पूछा है गिलफ्रिड ने। तो बुद्धि, बुद्धि एवं सर्जनात्मकता और सर्जनात्मकता और इनमें से कोई नहीं। तो किसके बारे में किया, किसके समान अर्थ में किया? सर्जनात्मकता के अर्थ में किया अभिसारी चिंतन शब्द का प्रयोग। तो आपके कितने क्वेश्चन सही हो रहे हैं ये आप अपने माइंड में रखना और कमेंट में जरूर लिखते रहना। निम्न में से कौन सा कथन रुचि के बारे में सत्य नहीं है? तो रुचि के बारे में जो कथन सत्य नहीं है ये हमसे पूछा है। तो 16 नंबर में क्या हो जाएगा कि रुचियां जन्मजात और अर्जित दोनों होती है, सही है, बिल्कुल होता है। रुचियां समय के अनुसार बदलती है, ये भी सही है। और रुचियां योग्यताओं एवं अभिक्षमताओं से संबंधित नहीं होती, ये भी सही है। और रुचियां व्यवहार में आकर्षण एवं विकर्षण के प्रतिबिंब नहीं है, तो ये इसमें क्या हो जाएगा, गलत हो जाएंगे, क्योंकि रुचियां हैं वो व्यवहार में आकर्षण और विकर्षण के प्रतिबिंब होते हैं, होती है। अभिवर्ती, अभिवर्ती है तो अभिवर्ती इसमें से कौन सी हो जाएगी? एक भावात्मक प्रवृत्ति जो अनुभव के द्वारा संगठित होकर किसी मनोवैज्ञानिक वस्तु के प्रति पसंदगी या नापसंदगी के रूप में प्रतिक्रिया करती हो, वो क्या होती है? अभिवर्ती होती है। एक भावात्मक प्रवृत्ति जो अनुभव के द्वारा संगठित होकर किसी मनोवैज्ञानिक वस्तु के प्रति पसंदगी या नापसंदगी के रूप में क्या हो, में प्रतिक्रिया करती हो, ऐसी अभिवर्ती होती है। व्यक्तित्व एवं बुद्धि में वंशानुक्रम है। व्यक्तित्व एवं बुद्धि में वंशानुक्रम की, व्यक्तित्व एवं बुद्धि में वंशानुक्रम की चार ऑप्शन है कि नाममात्र की भूमिका है, महत्वपूर्ण भूमिका है, अपूर्णीय में भूमिका है और आकर्षक भूमिका है। तो 18 नंबर में क्या हो जाएगा कि एक नाम मात्र की भूमिका है व्यक्तित्व एवं बुद्धि में वंशानुक्रम की। जिन इच्छाओं के पर इच्छाओं की पूर्ति नहीं होती उनका भंडार गृह निम्न में से कौन सा है? ऐसी इच्छाएं जो पूरी नहीं होती तो उनका भंडार जो ग्रह है वो निम्न में से कौन सा है वो हमें बताना है 19 नंबर क्वेश्चन में। तो कौन सी हो जाएगा इसमें? इदम। उसके बाद में देखो रक्षा तंत्र बहुत सहायता करता है, रक्षा तंत्र बहुत सहायता करता है हिंसा से निपटने, दबाव से निपटने, थकान से निपटने और अजनबियों से निपटने। तो रक्षा तंत्र बहुत सहायता करेगा, कौन सी स्थिति में सबसे ज्यादा सहायता करेगा? थकान से निपटने में वो रक्षा तंत्र सबसे ज्यादा सहायता करेगा। शारीरिक निर्योग्यता वाले व्यक्ति के लिए निम्न में से कौन सी युक्ति रक्षा तंत्र में सबसे संतोषजनक होगी? शारीरिक निर्योग्यता वाले जो व्यक्ति होता है उसमें कौन सी ऐसी युक्ति है जो रक्षा तंत्र में सबसे संतोषजनक होगी, यह हमसे पूछा है। तो कौन सी हो जाएगी? अति कल्पना है वो इसमें सबसे संतोषजनक होगी। इसके बाद में कि बालक प्रसंग बोध परीक्षण 3 वर्ष से 10 वर्ष की आयु के बालकों के लिए बनाया गया। इस परीक्षण में कार्ड में प्रतिस्थापित किए गए। तो बालक प्रसंग बोध परीक्षण है वो 3 वर्ष से 10 वर्ष की आयु के बालकों के लिए बनाया गया है और इस परीक्षण में कार्ड में प्रतिस्थापित किए गए क्या? सजीव वस्तुओं के स्थान पर निर्जीव वस्तुएं, लोगों के स्थान पर जानवर, पुरुषों के स्थान पर महिलाएं और वयस्क के स्थान पर बालक। तो 22 में कौन सा ऑप्शन सही हो जाएगा कि लोगों के स्थान पर जानवरों को प्रतिस्थापित किया गया कार्ड में।
सृजनशीलता के पोषण के लिए अध्यापक को निम्न में से किस विधि की सहायता लेनी चाहिए? सृजनशीलता के पोषण के लिए एक अध्यापक को निम्न में से किस विधि की सहायता है वो लेनी चाहिए, ये हमसे पूछा है तेईस नंबर क्वेश्चन में। तो कौन सी की लेनी चाहिए? ब्रेन स्ट्रोमिंग या विचारावेश, व्याख्यान विधि, द्रव्य श्रव्य सामग्री और निम्न में से सभी। तो फटाफट बता दीजिए कि कौन सी विधि की सहायता लेनी चाहिए। तो ब्रेन स्ट्रोमिंग या विचार विचारावेश जो विधि है इसकी सहायता लेनी चाहिए। निम्न में से कौन सा कथन सही नहीं है? तेईस नंबर हो गया ना ये क्वेश्चन, तेईस नंबर क्वेश्चन हो गया और इसमें मैंने बता दिया ब्रेन स्ट्रॉमिंग और विचारावेश। चौबीस है कि निम्न में से कौन सा कथन सही नहीं है। तो कौन सा कथन सही नहीं है ये हमसे पूछा है कि आवश्यकता वंचना की शारीरिक अवस्था नहीं है, अंतर्नोद आवश्यकता का मनोवैज्ञानिक परिणाम है, आवश्यकता एवं अंतर्नोद समान नहीं है बल्कि समानांतर है, और मूल प्रवृत्तियां आंतरिक जैविक बल है। तो देखो मूल प्रवृत्तियां क्या होती है, आंतरिक जैविक बल बिल्कुल सही है, आवश्यकता एवं अंतर्नोद समान नहीं है बल्कि क्या है समानांतर है, यह भी सही है, और अंतर्नोद आवश्यकता का मनोवैज्ञानिक परिणाम है, यह भी सही है, लेकिन आवश्यकता वंचना की शारीरिक अवस्था नहीं है, यह इसमें क्या हो जाएगा, गलत हो जाएगा चौबीस में। शिक्षा का अधिकार अधिनियम 2009 में एक अध्यापक के लिए न्यूनतम कार्य घंटे प्रति सप्ताह निर्धारित किए गए। तो शिक्षा अधिकार अधिनियम 2009 जो है उसमें एक अध्यापक के लिए न्यूनतम कार्य घंटे प्रति सप्ताह कितने निर्धारित किए गए ये हमसे पूछा गया है। तो 40, 50, 45 और 55, तो कितने हो जाएंगे इसमें 45 घंटे निर्धारित किए गए। शिक्षा का अधिकार अधिनियम 2009 में एक अध्यापक को निम्न में से किस दायित्व को पूरा करना होगा? शिक्षा का अधिकार अधिनियम 2009 में एक अध्यापक को निम्न में से किस दायित्व को पूरा करना होगा यह हमसे पूछा है। तो कौन से को कि विद्यालय में नियमित रूप से समय पर उपस्थित होगा और पाठ्यक्रम का संचालन कर पूरा करना होगा और संपूर्ण पाठ्यक्रम को निर्धारित समय पर पूरा करना होगा। तो ये तीनों के तीनों एक अध्यापक के क्या होंगे दायित्व कि वो समय पर आएगा, पाठ्यक्रम का संचालन करके उनको पूरा कराएगा और संपूर्ण पाठ्यक्रम को निर्धारित समय पर क्या करेगा, पूरा करेगा। तो इनमें से सभी। उसके बाद में 27 नंबर क्वेश्चन है कि राष्ट्रीय पाठ्यक्रम रूपरेखा 2005 में शांति शिक्षा को बढ़ावा देने के लिए कुछ क्रियाओं की अनुशंसा की गई है। राष्ट्रीय पाठ्यक्रम रूपरेखा 2005 में शांति शिक्षा को बढ़ावा देने के लिए कुछ क्रियाओं की अनुशंसा की गई है। पाठ्यक्रम रूपरेखा में निम्न में से किसे सूचीबद्ध किया गया है, तो ये हमें बताना है। तो ऑप्शन है महिलाओं के प्रति आदर एवं जिम्मेदारी का दृष्टिकोण विकसित करने के लिए कार्यक्रम आयोजित किए जाएं, नैतिक शिक्षा को बढ़ा शिक्षा को पढ़ाया जाए, शांति शिक्षा को एक अलग विषय के रूप में पढ़ाया जाए और शांति शिक्षा को पाठ्यक्रम में सम्मिलित किया जाए। तो इसमें से कौन सा सूचीबद्ध है वो किया गया है सत्ताईस में, तो कौन सा हो जाएगा, महिलाएं के प्रति आदर हो, जिम्मेदारी का दृष्टिकोण विकसित करने के लिए कार्यक्रम क्या करने चाहिए, आयोजित करवाए जाने चाहिए। राष्ट्रीय पाठ्यचर्या की रूपरेखा 2005 में बातचीत की गई है। राष्ट्रीय पाठ्यचर्या की रूपरेखा 2005 में बातचीत है वो की गई है। ये हमसे पूछा है कि कौन सी, कि ज्ञान स्थायी है वह दिया जाता है, इसे दिया जाता है से ज्ञान का विकास होता है और उसकी संरचना की जाती है, इसकी संरचना की जाती है। तो राष्ट्रीय पाठ्यचर्या की रूपरेखा 2005 में बात कही कि ज्ञान स्थायी है वह दिया जाता है, से ज्ञान का विकास होता है होता हो और इसकी संरचना की जाती है।
क्रियात्मक अनुसंधान का उद्देश्य है, क्रियात्मक अनुसंधान का उद्देश्य है तो क्या उद्देश्य हो जाएगा? विद्यालय तथा कक्षा की शैक्षिक कार्य प्रणाली में सुधार करना, विद्यालय तथा कक्षा की शैक्षिक कार्य प्रणाली में सुधार करना क्रियात्मक अनुसंधान का उद्देश्य है। राष्ट्रीय पाठ्यचर्या रूपरेखा 2005 के अंतर्गत परीक्षा सुधारों में निम्न में से किस सुधार को सुझाया गया? राष्ट्रीय पाठ्यचर्या रूपरेखा 2005 के अंतर्गत परीक्षा सुधारों में निम्न में से किस सुधार को अपनाया गया, ये हमसे पूछा है। तो 30 में क्या हो जाएगा कि खुली पुस्तक परीक्षा, ये भी सतत या निरंतर एवं व्यापक मूल्यांकन और सामूहिक कार्य मूल्यांकन, तो इसमें सभी के सभी सही है। तो मेरे ख्याल से आपको बहुत अच्छी है वो क्लास लगी होगी। ज़्यादा से ज़्यादा आप शेयर करोगे और ज़्यादा से ज़्यादा कमेंट करके मुझे बताएं कि जो पहले पार्ट पेपर आयोजित करवाए गए हैं 2011 में, 15 में, 18 में, वो सब के सब अगर आपको चाहिए ऐसे सभी विषयों के जो भी प्रश्न बनते हैं या ये जो मैंने टॉपिक करवाया दस नंबर, जो 20 नंबर का इस बार पूछा जाएगा 10 क्वेश्चन, तो ऐसे सारे आपको चाहिए तो कमेंट सेक्शन में जरूर लिखें, मुझे बताएं कि आप ऐसे वीडियो वो लेके आएँ, तो मैं ज़रूर आपके लिए लेके आऊँगा। आज के लिए इतना ही, धन्यवाद।